सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं Class 12 English का नेक्स्ट chapter 5, जिसका नाम है ideasThatHaveHelpedMankind। अगर इसका हिंदी में बात करें कि इसका हिंदी क्या हुआ, what is the Hindi of ideasThatHaveHelpedMankind, तो आइडियाज़ को हिंदी में कहते हैं विचार, डैट का मतलब होता है कि या जो, तो यहाँ पर अर्थ आएगा जो का, और हैव के बाद भी थ्री का यूज हुआ है, इसका मतलब कि किसी काम को किया जा चुका है, मतलब कि विचार जो मदद किया, हेल्प मतलब मदद करना होता है, विचार जो मदद किया, मैनकाइंड मतलब होता है मानव जाति, मानव जाति। अगर इसका सही हिंदी बात करें तो ideasThatHaveHelpedMankind का सही हिंदी हुआ विचार जो मानव जाति को मदद किया। ठीक है, अब बात करते हैं कि आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि यह ऐसे है कि स्टोरी है, तो आपको पिक करना है कि यह एक ऐसे है, एक क्या है, निबंध है। Ideas that help the mankind, ठीक है ना। If you will be given option that it is essay और पोएम और story, then what will you pick, you will pick essay.
When fire, wind and water comes in its wings, I don't know how many people get destroyed by it. In the same way, any such platform which makes a strong preparation for all the subject, it forces you to become a top in the locality. Hence, to get most notification regarding videos, subscribe this channel और ज्ञापन को बनाए Gyapan Academy.
ठीक है ना, यहां तक क्लियर हो गई। अब बात करते हैं कि इसके राइटर कौन है, बोले तो इसके लेखक कौन है, तो Bertrand Russell. आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि who is the writer of ideas that help the mankind, then you will write Bertrand Russell is the writer of ideas that help the mankind. अगर इसका पूरा नाम पूछे कि what is the full name of Bertrand Russell, या ऑप्शन में भी अगर पूछ दे तो आपको चुनना होगा बर्ट्रेंड आर्थर विलियम रसेल, इनका पूरा नाम है। हाँ जी, अब बात करते हैं कि इनका जन्म कब हुआ, बॉर्न, तो 18 मई 1872, मतलब 18 मई 1872 में यूके में हुआ। ठीक है, अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो 2 फरवरी 1970 में हुआ, यानी कि यूके में ही इनका जन्म भी हुआ और यूके में ही इनकी मृत्यु हो गई। इनको कुछ अवार्ड भी मिला क्योंकि एक बहुत अच्छे लिटरेचर भी थे। अवार्ड मिला नोबेल प्राइज इन लिटरेचर, क्योंकि ये साहित्य एक बहुत अच्छे साहित्यकार भी थे, तो इसलिए उन्हें साहित्य का पुरस्कार भी मिला 1950 में। ठीक है ना, He was, ही के जगह पर आप Bertrand Russell को समझिएगा, मतलब he was यानी Bertrand Russell वाज, यह एक दार्शनिक थे, फिलोसफर थे, हिस्टोरियन, मैथमेटिशियन। देखिए कहा जाता है ना, मैं यहाँ पर थोड़ा सा रुक करके मैं एक शायरी के अंदाज में आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। कहा जाता है कि कोई भी इंसान सूरत से नहीं हुनर से कामयाब होता है। ये एक ऐसे इंसान हैं जिनके अंदर कूट कूट कर हुनर भरा हुआ है। देखिए ये क्या क्या थे। He was philosopher, यह एक दार्शनिक थे, हिस्टोरियन, ठीक है ना, हिस्टोरियन थे, मैथमेटिशियन, एक अच्छे गणितज्ञ थे, एडवोकेट भी थे, ठीक है ना, पेसिफिस्ट थे यानी शांतिवादी थे, ए प्रोमिनेंट रैशनलिस्ट भी थे, एक माने मुख्य तर्कवादी थे। कब? बीसवीं सदी के, बीसवीं सदी के एक मुख्य तर्कवादी भी थे, माने अच्छा तर्क करते थे। एंड एक कमेंटेटर, एक अच्छे टिप्पणीकार भी थे, माने किसी भी चीज़ पर दे दीजिए तो वो अच्छा से टिप्पणी कर देते थे, किसी भी मुद्दे पर जो है ना अगर बोलने की बात आ जाए तो ये अच्छा खासा बोल लेते थे, ठीक है ना। तो चलिए अब बात करते थे कि इनका कमेंट्स किस किस पर रहा। तो ही कमेंट्स ऑन, माने इनका जो कमेंट था, जो इनका टिप्पणी था, मुख्य रूप से सेक्स पर भी बोले थे, मैरिज पर भी बोले थे, पॉलिटिक्स पर भी बोले थे, रिलीजन पर भी बोले थे, साइंस पर भी, साइकोलॉजी पर भी एंड एजुकेशन इत्यादि पर भी बोले थे। तो ये रहा आपके पूरे चैप्टर का मोटा मोटी निचोड़। अब चलिए हम लोग चैप्टर की तरफ प्रत्येक पैराग्राफ के प्रत्येक लाइन को एक एक करके समझते हैं।
तो finally ideas that help the mankind नाम का जो चैप्टर है, ये चैप्टर नंबर फाइव है, जो मैंने पहले ही बता दिया आपको। इसका हिंदी अगर कहें तो आइडियाज़ मतलब होता है विचार, डैट मतलब जो, हैव मतलब पास होता है, लेकिन यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब है इसके अनुसार जो अगला वर्ब है वो वर्ब थ्री है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट समझेंगे कि वर्ब थ्री के पहले जो हैव लगा है इसका मतलब कि कोई काम हो चुका है, ठीक है ना। और यहाँ पर मैनकाइंड का मतलब होता है मानवता। तो ऐसा विचार जो मानवता को मदद किया, यानी कि जो काम हो चुका है, ठीक है ना, तो उसको हम लोग वर्ब थ्री के अंतर्गत रखते हैं, इसलिए हेल्प का भी थ्री होगा हेल्प्ड, ठीक है। तो ऐसा विचार जो मानव जिंदगी को या मानवता को मदद किया, ठीक है, तो मदद किया मतलब वो काम हो चुका है। और ये इसके राइटर हैं Bertrand Russell, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। फिर से एक बार समझ लीजिए, ideas that help the mankind, ऐसा विचार जो मानव जिंदगी को मदद किया, जिसके राइटर हैं Bertrand Russell. तो चलिए बिना देर के अब इसके पैराग्राफ को समझते हैं। ध्यान रहे कि यहाँ पर देख लीजिए, जो आपका फाइव नंबर जो चैप्टर है, जिस जो जिस चैप्टर का नाम है ideas that help the mankind, जिसके राइटर है Bertrand Russell, मैंने इस चैप्टर के प्रत्येक पैराग्राफ को, प्रत्येक लाइन को बहुत ही अच्छे ढंग से समझने की कोशिश किया, खूब बढ़िया से समझा। फिर उसके बाद से हम अपने माध्यम से एक शॉर्ट नोट्स तैयार किया जिससे आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। और डायरेक्ट जो है ना पूरा का पूरा कंसेप्ट इस चैप्टर से जो भी कंसेप्ट है डायरेक्ट इस शॉर्ट नोट्स के माध्यम से आपका पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। तो बिना देर किए चलिए हम लोग पैराग्राफ को देखते हैं। देखिए जब हम पैराग्राफ को समझाएंगे ना, डायरेक्ट आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं।
यहाँ देखिए, यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं और आप समझने की कोशिश कीजिए। देखिए ideas that help the mankind, देखिए इस यहाँ पर क्या है, ये चैप्टर का नाम है, ठीक है ना। Idea that help the mankind, ऐसा विचार, यानी आइडियाज मतलब विचार, विचार जो मानव जिंदगी को मदद किया, इज एन इल्यूमिनेटिंग एसे, एक प्रबुद्ध निबंध है। तो एक तो बात क्लियर हो गई कि ideas that help the mankind नाम का जो चैप्टर है यह एक निबंध है। अब बात करते हैं आगे, written by the great British writer. अब तो बातें यहाँ पर और क्लियर हो गई, रिटन मतलब लिखा गया है, by the great British writer मतलब होता है एक ब्रिटेन के महान लेखक के द्वारा, एंड फिलोसफर, फिलोसफर को हिंदी में क्या कहते हैं भाई, तो फिलोसफर को हिंदी में कहते हैं विचारवादी, ठीक है। फिलोसफर को हिंदी में क्या कहते हैं, विचारवादी या सच्चे विचारक या दार्शनिक। तो देखिए यह एक ब्रिटेन के राइटर के द्वारा लिखा गया है और दूसरा ये कि यह एक राइटर के साथ साथ ये एक फिलोसफर भी हैं, मतलब क्या है, यह एक अच्छे विचारवादी भी हैं, ठीक है ना, एक अच्छे क्या बोलते हैं सच्चे विचारक भी है और दार्शनिक भी हैं। अब आगे देखिए थोड़ा, और इन सच्चे विचारक और ब्रिटेन के जो ये राइटर हैं इनका नाम क्या है, Bertrand Russell. क्या नाम है जी, Bertrand Russell, ठीक है, जो इस चैप्टर के राइटर हैं। अब देखिए Bertrand Russell has talked about the idea. Bertrand Russell क्या बात किए हैं, Bertrand Russell has talked, Bertrand Russell ने बात किया है द आइडियाज, एक ऐसे विचार के बारे में दैट हेल्प द मैनकाइंड, जो मानव जिंदगी को मदद किया, एंड इंक्रीज मोरल क्वालिटी, और जो नैतिक मूल्यों को बढ़ावा दिया। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, और ये मोरल क्वालिटीज़ क्या किया, to make a man civilise, और यही नैतिक मूल्य को जब बढ़ावा दिया, हमारा ये विचार जो नैतिक मूल्यों को जो बढ़ावा दिया, ये नैतिक मूल्य आगे चल करके मैन को सिविलाइज्ड बनाए, to make a man civilised, जो मानव को क्या किया, सभ्य बनाया। अब आगे बढ़िए और बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट लाइन को देखते हैं। There are two broad categories, दो बड़े, ब्रॉड मतलब होता है बड़ा या व्यापक, दो बड़े कैटेगरी के अंतर्गत रखा गया, माने इन विचारों को दो बड़े या व्यापक श्रेणियों में रखा गया, ऑफ आइडियाज यानी विचारों को, that have help mind, that help sorry that have helped mankind, जो मानव जिंदगी को मदद किया। तो यहाँ देखिए, the ideas which help human being with knowledge and skill, ठीक है, थोड़ा सा मैं ऊपर कर लूँ। हाँ, पहला आइडिया था कि जिसको हम लोग पहले श्रेणी में रखें वो नॉलेज और स्किल रह गया, ठीक है ना। यानी पहला जो आइडिया था जो इंसानों को बहुत मदद किया वो था नॉलेज और स्किल, एंड सेकेंडरी क्या था, with their moral and politics, नैतिक और राजनीति, ठीक है ना। अब आगे बढ़िए और देखते हैं अगला पैराग्राफ है, लाइन को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। The ideas played a vital role in the grown of our civilization. ये जो विचार था ना, एक अहम भूमिका निभाया किस चीज़ में, हमारे सभ्यता को बढ़ावा देने में। That made our life more secure, और यही विचार हमारी लाइफ को, हमारे जीवन को और सुरक्षित बनाया। ठीक है, आगे देखते हैं। देखिए, अब जब ज्ञान बढ़ती है, जब तकनीक आगे बढ़ता है, जब हमारा सोच विचार, हमारी जब अंडरस्टैंडिंग में काफ़ी इंक्रीजमेंट होती है ना, तो ऐसा बात नहीं है हम लोग एक दूसरे से लड़ते भी हैं। परिणाम स्वरूप ये हुआ, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। देखिए, it resulted in the population of exposition. अब देखिए, परिणाम यह हुआ कि आबादी भी बढ़ी और भूखमरी के लोग शिकार भी हुए। स्टारवेशन मतलब होता है भूखमरी और पॉपुलेशन मतलब आबादी। तो देखिए यहाँ पर स्टारवेशन मतलब भूखमरी और पॉपुलेशन मतलब क्या होता है, आबादी। तो परिणाम यह हुआ कि तकनीक आगे बढ़ा, समझदारी आगे बढ़ी, लोगों का खूब बढ़िया अंडरस्टैंडिंग हुआ, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग में इंक्रीजमेंट हुई। लेकिन परिणाम स्वरूप ये भी देखने को मिला कि काफ़ी आबादी भी बढ़ी और भूखमरी के लोग शिकार भी हुए। We still fight with one another, और हम लोग अभी तक लड़ते रहें एक दूसरे से in the name of religion, धर्म के नाम पर। आगे बढ़िए और देखते हैं क्या चीज़ के नाम पर हम लोग लड़ते गए हैं। We still fight with one another, हम लोग अभी भी लड़ते रहें in the name of religion, धर्म के नाम पर, कास्ट, जाति के नाम पर, एंड नेशन, और अपने राष्ट्र के नाम पर। जब हम लोग का ज्ञान बढ़ा, जब हम लोग का अंडरस्टैंडिंग बढ़ा, इसके बावजूद भी हम लोग एक दूसरे से धर्म के नाम पर लड़े हैं, जाति के नाम पर लड़े हैं, अपने राष्ट्र के नाम पर लड़े, ठीक है ना, राष्ट्र को लेकर के। Due to our emotional feeling, जब हम लोग के अंदर अंडरस्टैंडिंग इतना बढ़ गया कि हम लोग अपनी भावनात्मक विचारों को लेकर के हम लोग अपने कभी राष्ट्र को लेकर के लड़ते हैं, तो कभी अपने जात को लेकर के लड़ते हैं, तो कभी अपने धर्म को लेकर के लड़ते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगला पैराग्राफ क्या है ये भी समझिएगा थोड़ा सा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। देखिए, तकनीक आगे बढ़ा, ये बात सही है, लोगों का अंडरस्टैंडिंग हुआ, काफ़ी लोगों के अंदर अंडरस्टैंडिंग में इंक्रीजमेंट हुई, ये बात सही है, दैट्स गुड। लेकिन सबसे पहले जब आग का निर्माण हुआ था उस समय से लेकर के अभी तक में जो बदलाव हुआ, ठीक है ना, तो उस समय जब आग का आग का जब इन्वेंशन हुआ था, जब आग का खोज हुआ था, उस समय कुछ अजीब सा था माहौल कि हाँ कुछ तो इन, माने इन्वेंशन हुआ जो वो वहाँ उस समय के लिए एक व्यापक साबित हुआ। तो यहाँ पर देखिएगा ये पैराग्राफ जो दिया हुआ है, अगला पैराग्राफ, इसको पूरा बढ़िया से समझने की कोशिश की। देखिए, द इन्वेंशन ऑफ फायर, यानी जो आग का जो खोज हुआ ना, यानी जो आग की खोज हुई, प्रूव्ड ए माइलस्टोन। माइलस्टोन का मतलब होता है मील का पत्थर, मतलब मील का पत्थर का सही सेंस अगर समझिए तो, मुहावरे का सही अर्थ समझिए तो, माने जब कुछ बड़ा कार्य होता है ना तो हम लोग कहते हैं माइलस्टोन साबित हुआ, ठीक है ना। तो यानी कि जब पहली बार इस दुनिया के अंदर जब फायर का इन्वेंशन हुआ, ठीक है ना, तो ये क्या प्रूव हुआ, क्या साबित हुआ, माइलस्टोन, यानी कि एक बहुत बड़ा काम, एक बहुत व्यापक काम साबित हुआ।
ठीक है ना। धीरे धीरे सब कुछ डेवलप होते गया, तकनीक आगे बढ़ते गया, अंडरस्टैंडिंग लोगों का काफ़ी बढ़ते गया। तो दम तो क्या हुआ, the domestication of animals, यानी कि पशुपालन भी शुरू हो गया, द डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज भी होने लगा, यानी कि भाषा का भी विकास होने लगा, the cultivation यानी खेती भी होने लगी, and the art of writing और लिखने की कला भी आ गई। और ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें क्या हो गई, मेड अस राइज। और ये चीज़ें, ये सारी चीज़ें, ये सारी स्किल जो है ना हम लोग को ऊपर उठाया। क्या चीज़ से, देखिए, फ्रॉम our wild state, जो एनिमल का विकास हुआ, लैंग्वेज का विकास हुआ, कल्टीवेशन हुआ, राइटिंग हुआ, ये सारी तकनीक, ये सारी सोच विचार, ये सारी अंडरस्टैंडिंग हम लोग को क्या किया, मेड अस राइज, हम लोग को ऊपर उठाया, ठीक है ना। फ्रॉम our wild state, हमारे उस जंगली राज्यों से, जंगली राज्य का सेंस समझिए तो क्या मतलब, ऐसा ज़िंदगी जो हम लोग ऐसे राज्य में जंगल की तरह हम लोग ज़िंदगी जी रहे थे, जंगली मतलब बेकार की ज़िंदगी जी रहे थे, थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं था। अब वो तकनीक के करते हम लोग जो हम लोग ऊपर उठे हैं, इस चीज़ को यहाँ पर बता रहा है। और ये जो है ना वाइल्ड स्टेट से क्या कर दिया, टू our civilised state. और ये जो विचार था हम लोग को ऊपर तो उठाया और हमारे राज्य को सभ्य भी बना दिया। आगे बढ़िए, हाउएवर जो भी हो, we have to get victory over fear. जो भी हो, हम लोग का ये तकनीक, ये सोच, ये अंडरस्टैंडिंग, जब हमारे काफ़ी सोच में विकास हुआ, हमारे अंदर काफ़ी अंडरस्टैंडिंग आई, तो ये सोच विचार हम लोग को डर पर काबू पाने का एक क्या किया, एक अंदर से एक जुनून जगाया। हाउएवर जैसे भी हो, we have to get victory over fear, हम लोग को डर पर जीत हासिल करने का मौका दिया। वॉरी मतलब चिंता, डर, फियर मतलब डर, तो डर और चिंता पर काबू पाने का एक अवसर दिया। एंड स्टार्वेशन और भूखमरी पर भी हम लोग को काबू पाने का ये एक अवसर दिया। और आगे क्या किया, थोड़ा सा ये भी देख लीजिए, to make the people happier. और यही जिस पर हम लोग अब देखिए, अब हम लोगों को क्या हुआ, जब हम लोग डर पर, चिंता पर और भूखमरी पर जब काबू पा लिए, तो ये क्या किया, बाद में इंसानों को टू मेक the people, यानी इंसानों को क्या किया, लोगों को क्या किया, खुश बना दिया, ठीक है ना, हैप्पियर बना दिया, पीसफुल बना दिया, एकदम शांतिवादी बना दिया, एकदम शांत लोग रहने लगे, एंड फियरलेस और निडर रहने लगे। तो देखते हैं आगे, अगला पैराग्राफ तो नहीं है फिलहाल, यहाँ से आपका पूरा का पूरा चैप्टर एंड होता है।
तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत ही अच्छा तरीके से समझ में आया होगा, क्योंकि इस वीडियो में लाइन बाय लाइन और टॉपिक वाइज आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीका से समझाया गया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट के पास पहुंचाएं ताकि इस वीडियो का बेनिफिट सबको मिल सके। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।